बिहार बिधान सवा चुनाओं की तिथी की घोशना हो चुकी है बिहार में आज से आचार सहीता लागू हो चुका है अभी हमारे साथ केंद्री मंत्री गिरिरा सिंग मौजूद हैं हम इन से सीधे जुड़ते हैं और जानने की कोशिस करते हैं कि बिहार में जो तीन फेज में चुनाओं होने वाले हैं अंडिये का इस बार क्या परफार्मेंस रहेगा और क्या इस बार 2010 से ज्यादा सीधे जीत पाने में सक्षा मोगी अंडिये गिरिराज सिंग से हम सीधे बात करते हैं गिरिराज जी इस वर चुनाओ 28 अक्टूबर को पहरे चरन का होना है 10 नौंबर को मतगना होगी तो इस तीन चरन के चुनाओ में क्या लगता है इस वर क्या स्थिती है बिहार देखिए मेरा मानना है कि बिहार में 2010 से बहतर स्थिती रहेगी इंडिये की और मैं पूर्ण बहुमत जिसको कहते हैं ही नहीं बलकि सवल बहुमत आएगा सवल बहुमत आएगा लेकिन जो इंडिये में अभी तक सीटो का बटवारा नहीं हो सका है चिराग पास्वान जो नाराज चल रहे है मुखमंत्री नितिश कुमार से ऐसे में क्या लगता है कि चुनाओ की तारीक की घोषना हो गई अभी तक बटवारा नहीं हो पाया एंडिये के अंदर जो खींस्तान चल रही है वो पुरा नहीं हो पाया चिंता ना करें ये सब समय के साथ घोषना हो गई है तो सभाविक है कि समय के साथ सब कुछ हो जाएगा महागटवंधन के अंदर भी बिखराओ देखा जा रहा है उपेंद्र कुस्वाहा भी अब बाहर का रास्ता तलास रहे है जीतनरा माजी अंदिये में अपने घर वापसी कर चुके है तो ऐसा क्या लगता है कि महागटवंधन की क्या स्थिती रहेगी कहीं टिकता है देखिए महागटवंधन का तो कल है उपेंद्र कुस्वाहा ने वो जो बैलून में हवा भरा गया था महागटवंधन का हवा उसको उन्होंने डिफ्यूज कर दिया और ये कहा कि इस चेहरे में आरजेडी के चेहरे में ताकत नहीं है नितिस से लगने का तो मैं उस पर क्या कहूँ दिल के टुक्रे हजार हुए कोई यहां गिरे कोई वहां गिरे यही बात महागटवंधन की तरफ से भी कही जा रही है कि एंडिये में जो आग लगेगी घर के चिराग से लगेगी चिंता ना करें एंडिये चटान की तरह एक है ऐसे में मुखमंतरी की नितित्तु में ही ये चुनाओं लड़ा जाएगा नितिष कुमार के नितित्तु में ये प्रधान मंतरी भी कहा चुके हैं, ग्री मंतरी भी चुके हैं जेपी नड़ा भी कहा चुके हैं तो इस बार का जो सेनारियो है जो wanna का काल आया, जिसक्रता से प्रवासी मज़़ूर लोटे बहुत सारे एलिगेशन लगे राज सरकार के उपर तो ऐसे में लगता है कि इस बार निगेटिविटी आ सकती है कुछ देखिए राजनीत में निगेटी पोजेटीव भी पक्ष के दौरा किया जाता है लेकिन जो काम केंदर और राज ने मिलके किया वो एक ऐसा काम था लोगों को भोजन देने से ले करके टेस्टिंग करने से ले करके लोगों के खाते में पैसा देने से चाहे उजवला हो चाहे जंधने काउंट हो चाहे बिर्धा का हो चाहे दिब्यां का हो चाहे किशान का हो ये एक अपने में अदभुत काम हुआ है मैं उनकी चर्चा नहीं कर रहा हूँ जो अरहाई हजार से उपर पूल पूलिया बना मैं उसकी चर्चा नहीं कर रहा हूँ कि गंगा नदी पर बड़े बड़े पूल बने और 17 टोटल मिलाके किसी का अधार सिला रखा गया कोई पूरा हो गया छप्रा से ले करके मनेर से ले करके कहल गाओं भागलपूर तक तो ये विकास की गती और इतनी तेजी से मोदी जी और नितिश कुमार के नितरित में हुआ है इसलिए विपक्च के पास केवल ठेथरोलोजी करने का है ठेथरोलोजी के सिवा कुछ नहीं है अभी किसानों की चर्चा चल रही है मैं तो चुनोती के साथ लोगों से कहा कि ठेथरोलोजी करना है तो करो प्रधान मंत्री ने 93 हजार करोर यानि लगभग एक लाख करोर किसानों के खाते में दिया और कभी कांग्रेस कहती थी राजिव गांधी कि एक रुपया भेजते हैं तो पंद्रे पैसा जाता है प्रधान मंत्री ने पार दर्सिता की तरह एक-एक पाई दिया केवल वही नहीं दिया साब बाड़े लाख करोर भेजा उसमें बिहार भी है देश भी है आज किशानों से जा करके पूछे है आज बिहार में अलग फीडर बन रहा है किशानों के लिए गरिबों से पूछे है कि पंद्रे साल पहले किरासन तेल के लिए दर-दर भटकते थे आज उसके घर में रोसनी है मैं विकास की चर्चा नहीं करना चाहता कि सोचाले बना की नहीं उनके घर में बिजली हुई की नहीं हुई ये ऐसा हुआ है कि भूतो नभविश्यतो बिहार में प्रधान मंत्री ने बावा लाग करोर रुपया 2015 में पैकेज का हथ था एक एक पाई का विकास दिखा दिया वह ही नहीं दो मरहुरा में एक इंजन का और एक मधेपूरा में ये क्या छे साल के अंदर प्रधान मंत्री ने शिलान्यास किया उसका उदगाटन कर रहे हैं बरवनी फटिलाइजर मैं वहाँ से सांसद हूँ कई कांग्रेस के नेता लालू जी जाकर के सिलापट खोला आए थे कार खाना का पैसा नहीं था साथ हजार करोर दे के किया बरवनी रिफाइंडरी बंध होने के कगार पर था कांग्रेस कहती थी पैट्रो केमकास खुलेगी बेगुसराई बरवनी में लेकिन वो तो बंध होने की चा चार मिलियन टन से च्छे से नौ पंद्रह हजार करोर टोटल पचीस हजार करोर का तो विकास की चर्चा ने मोदी की विश्वशनिता भी है मोदी की विश्वशनिता है बिहार को आत्म निर्भर बनाना है तो आत्म निर्भर के लिए अब काम होगा बिहार का विकास होगा लेकिन क्या इस चुनाओं में राम मंदर 370, CAA, NRC ये सब मुद्दा भी रहेगा देखिए साहब जब बातें उठती है तो ससक्त भारत की चर्चा नहीं होगी आत्म निर्भर भारत की चर्चा नहीं होगी आत्म निर्भर भारत की चर्चा होनी है राम मंदर की चर्चा होनी है क्योंकि भारत एक ससक्त भारत दुनिया में करके दिखाया है कि आत्म निर्भर भारत तेजस से ही नहीं, बर्मोश से ही नहीं, सिमाओं पर से ही नहीं, हम एक तरफ सिमाओं को सुरक्षित कर रहे हैं और एक सौट डीफेंस के आइटम को आत्म निर्भर भारत में बनाने की बात कर रहे हैं, तो वहीं भारत के सांस्कृतिक धरोहर राम मंदिर का भी सिला न्यास किया वहीं एक देश एक कानून बनाने का भी काम किया तो चर्चा तो सब का होगा क्या जन संख्या कानून भी आएगा देखे अब चुनाव आ गया है इस पर हम कुछ नहीं बोलेंगे लेकिन आज देश के विकास के लिए देश के समाजिक सम्रस्ता के लिए जन संख्या नियंतन कानून बहुत जरूरी है मैं मंच से भी कहूंगा और आपके माध्यम से भी कह रहा हूँ नहीं तो पूरे दुनिया की आबादी का जमीन का केवल केवल ढ़ाए परतिशत ही मेरे पास जमीन है भाईया चार परतिशत जमीन ढ़ाए परतिशत पानी यही हमारा खेल है ऐसी एस्तिती में हम कहां से रह पाएंगे नसुद्ध पानी मिल पाएगा नभोजन मिल पाएगा तो देश में आवादी को नियंतृत करना भारत के विकास की प्राथमिक्ता होनी चाहिए आपने एक बार मुझे याद है कि आपने कहा था कि मुसल्मानों का अल्वसंखक कह देना बंद कर देना चाहिए क्योंकि उनकी इतनी आवादी है चलिए इस पर फिर बात में हम बात करेंगे अभी चुनाव का माहौल है चुनाव के माहौल में हम प्रधान मंतरी के विकास की चर्चा करते हैं उस पर भी आगे चर्चा करते हैं देखे उनका पडिवारी की चीज है पार्टी है आज बी जेपी का कोई बदलना चाहे कि दिन देयाल उपाद्या के एक आतम मानबाद को तो कोई नहीं बदल पाएगा क्योंकि एक पार्टी है लेकिन जो पडिवार की पार्टी है वो कुछ भी बनाएगा वो प्राइबिट आज लगता है कि आज देयाल उपाद्याजी की जन्तिती है और आज लगता है कि प्रधान मंत्री नरेद्रमदी उनके जो सपने हैं उनको साकार कर रहे हैं देयाल के सपनों को प्रधान मंत्री साकार कर रहे हैं जो लोग दलित की बात करते हैं अंतिम पौदान की बात करते हैं उस कस्मीर में लाखो दलित को नागरिकता नहीं थी उसकी बेटी जब PCS वहां के compete की तो उसको नागरिकता नहीं थी तो आज उन दलितों को भी अधिकार दिया जा रहा है आज नीचे के पौदान के घरों में घर भी है प्रधानमंत्री आवास योजरा में सोचाले भी है नल जल भी है और बिजली भी है रोसनी भी है अब धिबड़ी और लाल्टेन खोजने की ज़ूरत नहीं है चला गया जवाना चाइना और पाकिस्तान जिस प्रकार से भारत के उपर सिकंजा कसरा है बॉर्डर पर जिस तरह से उनके अर्टिलेरी वेवस्था की जा रही है लगता है कि किसी भी च्छन युद छिड़ सकता है क्या लगता है कि इस बार चाइना और पाकिस्तान अगर दोनों तरफ से एक साथ मौर्चा खोलते हैं तो भारत तैयार है भारत किस तरह से सबग प्रधान मंत्री भारत के रक्षा मंत्री भारत के विदेश मंत्री सबोंने अपनी बात कह चुके हैं हम सांति का पएगाम ले करके चलते हैं आज नहीं 1999 में अटल विहरी बाजपई ने करगिल जुद के पहले सांती का पेगाम दिया लेकिन जुद हुआ हमारे जवानों ने हमारे राजनेताओं ने हमारे देश के लोगों ने एक हो करके करगिल का जुद जीता ये भारत 2020 का भारत है 62 का नहीं है जो चाइना हमारे उपर हम सांती की पहल तब तक करते रहेंगे जब तक रहेगा पहल करने का तो ये थे केंद्री मंत्री गिरिरा सिंग जिन्होंने बताया कि किस तरीके से बिहार में चुनाओ एंडिये एक बार फिर से भारी बहुमत से जीतेगा और साथ ही साथ इनोंने यह भी कहा कि देश में जनसंख्या नियंतरन कानून बहुत जरूरी है नहीं तो आने वाले दिनों में भारत को काफी बड़ा संकट का सामना करना पड़ सकता है नील कमल एंबिटी निउज पटना